नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे channel ATOZDISHES Usha korjani में। तो एक बार मैं फिर से आ गई आप सभी के लिए बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी लेकर। आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही Shahi Bread Roll. खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है, बच्चे से लेकर बड़े तक को ये खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। इसे आप ब्रेकफास्ट में भी ले सकते हैं। तो चलिए देर नहीं करते, बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले Shahi Bread Roll बनाने में हमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए हम वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने छः स्लाइस यानी कि छः ब्रेड ले लिए, कॉर्नर बिना वाली, आप देख सकते हैं इस तरह से हमने ले ली है। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिए बीस से पच्चीस ग्राम उबले हुए हरे मटर। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिए कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिए हैं बादाम, ये करीब मैंने छः से सात बादाम ले लिए हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिए हैं काजू, ये भी मैंने छः से सात काजू ले लिए हैं। और इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है किशमिश, तो ये मैंने आठ से दस किशमिश ले लिए हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिए हैं तीन उबले हुए आलू, एकदम मीडियम साइज़ के मैंने तीन उबले हुए आलू लिए हैं, जिसे मैंने छील कर और इसे अच्छे से मैंने मैश कर लिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक प्याज, जिसे मैंने अच्छे से एकदम बारीक काट लिया है। प्याज लेने के बाद यहाँ पे मैंने ली है दो हरी मिर्च, जिसे मैंने एकदम बारीक काट लिया है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने कुछ मसाले लिए हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच जितना लाल मिर्च पाउडर लिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच हल्दी पाउडर। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है जीरा, एक चम्मच जितना मैंने यहाँ पे जीरा ले लिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है गरम मसाला एक चम्मच। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है नमक, तो यहाँ पे मैंने स्वाद के अनुसार नमक ले लिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन की पेस्ट। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो अदरक की पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और लास्ट में मैंने यहाँ पे ले लिया है तीन बड़े चम्मच तेल। यहाँ पर इंग्रेडिएंट्स ख़त्म होते हैं, चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने काजू और बादाम को इस तरह से टुकड़ों में काट लिया और किशमिश को मैंने बीच में से काट लिया, दो टुकड़े कर लिए उसके। ये तीनों मैंने काट लिए हैं। अब सबसे पहले हम मसाला बनाएँगे। तो गैस पर हमने कढ़ाई रख दी है, इसके अंदर हम यहाँ पे दो से तीन चम्मच तेल डाल देंगे। गरम हो जाए इसी के साथ इसके अंदर डालेंगे जीरा। जैसे ही चटक जाता है जीरा, इसी के साथ हम डाल देंगे एक प्याज, ये बारीक कटा हुआ, और इसे करीब हम एक से दो मिनट तक थोड़ा सा इस तरह से भून लेंगे। प्याज को हमें लाल नहीं करना है, सिर्फ एक से दो मिनट तक भूनना है। अब इसके अंदर हम डालेंगे अदरक लहसुन की पेस्ट। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप अदरक की पेस्ट भी डाल सकते हैं और इसे भी हम थोड़ा सा भून लेंगे जब तक अदरक और लहसुन का थोड़ा सा कच्चापन निकल जाए। तो करीब इसे भी आपको एक मिनट तक इसी तरह से भून लेना है। इसके बाद इसमें आपको डालने हैं हरी मिर्ची के टुकड़े और थोड़ा सा इसे अच्छे से आपको इस तरह से करछी की मदद से मिला लेना है। अब इसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे ये उबले हुए आलू मैश किए हुए। इसे मैंने थोड़ा-थोड़ा मैश कर लिया है। अभी हम ये करछी की मदद से भी इसे मैश करेंगे। यहाँ पर मैंने तीन उबले हुए आलू लिए थे, मीडियम साइज़ के लिए थे। अगर आप ज़्यादा बड़े आलू हैं तो आप दो ही लीजिए। यहाँ पे मैंने तीन लिए थे और अच्छे से आप देखते जा रहे हैं, मैं करछी की मदद से इसे मैश करती जा रही हूँ। थोड़े-थोड़े इसके जो टुकड़े रह चुके हैं और अच्छे से इसे मिक्स भी करती जा रही हूँ। तो यहाँ पे मिक्स हो चुका है। अब इसके अंदर हम डालेंगे मसाले। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर, इसी के साथ मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, फिर इसके अंदर ऐड कर रही हूँ स्वाद अनुसार नमक, फिर डाल रही हूँ मैं गरम मसाला। इससे टेस्ट और भी बढ़िया आता है। और अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे ताकि सारे मसाले हैं वो आलू के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। तो करछी की मदद से इस तरह से मिलाते जाइए। करीब आपको एक से दो मिनट तक इसे अच्छे से मिक्स कर देना है और पका लेना है। एक से दो मिनट, ज़्यादा नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अच्छे से कलर आ चुका है और ये थोड़े-थोड़े जो आलू के टुकड़े रहे हैं इस तरह से आपको मैश करते जाना है ताकि ये हमारा जो मसाला है बढ़िया तरीके से तैयार हो जाए। आप देख सकते हैं अच्छे से इसे मिला लिया है। अब इसके अंदर हम जो काजू बादाम और किशमिश को काट के रखा था वो डाल देंगे। इससे जो हमारे रोल है वो Shahi Bread Roll बनेंगे, बहुत ही खाने में टेस्टी लगते हैं। तो हमने काजू बादाम किशमिश तीनों ही डाल दिए हैं। इसी के साथ डाल देंगे उबले हुए मटर, इससे टेस्ट और भी बढ़िया आएगा। और अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे। देखा कितना कलरफुल हो गया है हमारा जो ये मसाला है। अच्छे से हमने इसे मिला लिया है और मैं आपको आगे से भी दिखा देती हूँ कितना बढ़िया तरीके से हमारा जो मसाला है तैयार होके आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है, एकदम टेस्टी। अब गैस को हम बंद कर देंगे और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो इस तरह से मैं इसे एक प्लेट में निकाल रही हूँ, आप देख सकते हैं सारा हमने निकाल लिया है। बहुत ही आसान रेसिपी है। अब क्या करना है, ये करछी की मदद से थोड़ा-थोड़ा फैला लेना है और इसे थोड़ा सा हमें ठंडा कर लेना है। फिर इसके हम Bread Roll बनाएंगे। तो यहाँ पर ये जो मसाला है वो ठंडा हो चुका है। अब इसी तरह से आपको हाथ में लेना है और इसका इस तरह से लंबा एक रोल बना लेना है। मैं आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए कुछ इस तरह से आपको बना के तैयार करना है। सारे हम तैयार कर लेंगे इस तरह से। तो यहाँ पर जो हमारे मसाले में से रोल थे हमने तैयार कर लिए हैं। अब हम ब्रेड रोल बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले प्लेट में हम आधा कप जितना पानी डाल देंगे। चुटकी भर नमक डालकर अच्छे से इसे मिला लेंगे। तो हमने यहाँ पे मिला लिया है। अब ब्रेड लेंगे, इसके अंदर इस तरह से अच्छे से डुबोएंगे और हाथ की मदद से थोड़ा-थोड़ा दबाते हुए पानी निकाल लेंगे। पानी निकालने के बाद जो हमने ये रोल बना के रखा था एकदम बीच में रखेंगे। जो ऊपर नीचे का भाग है इस तरह से जोड़ेंगे और जो साइड के भाग है इस तरह से जोड़ते हुए दबाते हुए हम दोनों हाथों की मदद से इसका एक रोल तैयार कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से आपको तैयार करना है, एकदम बढ़िया तरीके से तैयार हो जाएगा और ये तैयार है। इसे हम प्लेट में रख देंगे। अगर आप कॉर्नर वाली ब्रेड लेते हैं तो उसके जो किनारे है वो आप काट लीजिए और इसी तरह से हम सारे रोल तैयार कर लेंगे। पानी में आपको ब्रेड डालनी है, थोड़ा सा पानी निचोड़ लेना है, बीच में ये स्टफिंग रखकर अच्छे से ये रोल तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे हमने सारे रोल तैयार कर लिए हैं। अब यहाँ पे रोल को हम फ्राई करने वाले हैं। तो यहाँ पे हमने तेल को अच्छा गर्म कर लिया है। आपको ध्यान रखना है तेल एकदम अच्छा गर्म होना चाहिए। अब इसके अंदर हम ये दो रोल मैं डाल रही हूँ और एक मिनट तक आपको इसे हाथ बिल्कुल भी नहीं लगाना है, नीचे से फ्राई हो जाए। फिर क्या करना है, करछी की मदद से थोड़ा-थोड़ा धीरे-धीरे इसे पलटते जाना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये अच्छे से पलट चुका है, ऊपर ऊपर से अच्छा कलर आ चुका है। इसी तरह से हम दोनों साइड से लगातार चलाते हुए सुनहरा क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप ब्रेड रोल बनाएं तो तेल अच्छा गर्म होना चाहिए, नहीं तो ये ब्रेड रोल है वो चिपक जाता है, या तो फिर क्या होता है ब्रेड पूरा ऑयल ले लेती है, तो हमारे जो ये रोल है वो ख़राब हो जाता है, खाने में भी स्वाद नहीं आता है। तो आपको तेल एकदम हाई फ्लेम पे गर्म करना है, उसके बाद ये रोल डाल देना है और इस तरह से सुनहरा होने तक इसे फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे ये तैयार है। अब इसे मैं इस तरह से निकाल लूँगी और सारे रोल मैं बना लूँगी। तो इस तरह से लीजिए तैयार है बढ़िया से शाही ब्रेड रोल। इसे मैंने सर्व किया है टोमेटो केचप के साथ। आप चाहे तो इसे हरी चटनी के साथ भी खा सकते हैं। तो बनाइए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी ये ज़रूर शेयर कीजिए। अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।